नो बड़े बड़े रेकॉर्ड जिया दोस्तों जैसे कि आप सबको बता आई था कि फाइनल माच के लिए आज राजस्तान रॉयल्स वर्सेस संर्यजे साहत्राबाद के बीच मुकाबला था जो भी जितने वाला तक फाइनल में जाने वाला था और आज राजस्तान फिर से हा तो अभी तक चन्ने में IPL के आठ प्लेयाफ मैचेस हुएं जिसमें से चे मैचेस जिनों ने बातिक पहले कि है वो मैचेस जीते हैं मतलब दो ही मैचेस चेस करता हैं याँ पर चन्ने में जीते गए है इन द प्लेयाफ अगले रेकॉर्ड की तो बात करें तो दोस्तों ये काफी हाइरानी वाला है, most defect in IPL playoffs, सबसे ज़्यादा प्लेफ में defect कर जाली 10 बार RC भी है, 16 मैचेस में, 26 मैचेस में 9 बार CSK है, 11 मैचेस में डिली कैपिटरस नो बार है, 20 मैचेस में मुंबई इंडियर साथ बार है, 16 मैचेस में सारिक साथ बार है, 11 मैचेस में आरार मतलब प IPL Final, IPL Final में सबसे ज़्यादा बार पोचने वाली टीम के अगर बात करें तो सबसे पहले नमबर वन पर आती है, 10 बार IPL Final में पहुचे हैं और 5 बार IPL जीतने में कामियाद रही है, इससे भी बड़ा रेकॉर्ड अगर देखें, तो मुंबई इंडियर के नामें, इन्हों भी तीन बार IPL के Final में पहुचने में कामियाद हुई है, इसके बात कि अगर रेकॉर्ड की बात करें, तो Captain with the most wickets in an IPL season, एक IPL season में, as a Captain सबसे ज़्यादा विकेट लेने के रेकॉर्ड की बात करें, तो सबसे ज़्यादा विकेट लिए है, Shane Warne ने, अफोस आप सबको बी एक मैच उनके पास रेकॉर्ड कोडने के लिए, Pat Cummins ने अभी तक साल 2014 के इस IPL में 17 विकेट ले लिए है, उसके बात अनिल कुमले की उन्होंने बराबरी किये है, अनिल कुमले ने भी 2010 के IPL में 17 विकेट लिए तो वही रवी चंदर नाश्विन ने PBKS के लिए 2019 में 15 लिए ते और शेन वर्न का डाम एक बार फिर से आपर आता है, साल 2009 में शेन वर्न ने चाहुदा लिए थे, तो दोस्तों Pat Cummins के पात अभी भी महुका है, अगर वह वह दो या तीन विकेट ले लेते हैं, दो विकेट लेते हैं तो शेन वर्न की बडाबर ही कर लेंगे अब से जबदस गेंबाजी की थे, भूनेश औरmee साल 2016 में केकर खेमने में केकार्ड में धिलीमें 19 स्रंटे कर फीमरेते लेते, अब नम् nutrember 2 पतास नाम आपका जाता, शावा सायवाद्का जिन्हों ने आज UMPAC deiेर का प्लीयर्स में गौकेते में 30 स्रंटे कर फीमरेते ही सबसे जादा स्पीन एक इनिंग में लेने का अगर देखे तो सबसे बड़ा जईटी वर्सेस पीबी के मुल्लापूर में सात टेली तेरा ओर में उसके बाद नौ और में संपता अरंदेकर पाच अररो स्हारेश आरार जेनरे में वही तस ओवर में 125 रंदेकर पांज का मुकाबला नंबर दो पर आ चुका है चले बाग कर लेते अगले रेकवर्टी जो और भी बढ़िया है यहां पर अगर आप देखेंगे तो चोंग काएंगे शाबाज एहमद बॉलिंग इन चैन्नाई इन आई पील जा दो आई पील में शाबाज एहमद म अभी तक उनों ने गेलबाजी की है जिसमें से अगर देखें तो फर्स इनिंग की बात करें तो एक बार 2021 में मुंबई की खिलाब 14 रन डिये थे एक और में कोई विकेट ने मिला था तो वहीं 2024 में अभी कुछी दिनों पहले तीन ओवर किये थे 33 30 रन दिये थे और वहां अभी उनको विकेट ने मिला था मतलब पहले इनिंग में जब भी चैंगने में गेंबाजी के इनको कोई विकेट ने मिला और उनको बार पड़ी है वो अलग से लेकिन यही अगर सेकंड डेनिंग की बात करें तो जहां पर बदल जाता है एक्वेशन ज्या दस्तों सबसे करें अगले तो बात करें 2021 में और शृस्टेण एक खिलाब उनों ने साथ व दे कर तीन विट्टी हासी तो फिर दो वर मी और आज भी बात करें तो तो राजस्तान नोय्स के खिलाब सेकंड डेनिंग में उनको गेमबाजी बीली चार और में तो तो अगर बसली अगर बात तो शाबा जायमत सेकंड डेडिंग में काफी जादा एफेक्टिव सावित हो जाते हैं जो कि काफी अलग स्टाट्स है बात करते हैं अगले रेकॉर्ड तो यह स्टाट्स है ये श्यास्वी जैसवाल के बारे में मतलब मुझे यहाँ पर रियान पराक के भी मिले थे शाजयू सामसंग के भी स्टाट्स मिले थे लेकिन मुझे इनके स्टाट्स जादा मतलब इंट्रेस्टिंग लगे ये श्यास्वी जैसवाल वर्सेश स्पीन इन आईपेल तो अभी तक पहली बार आज आउट हुए है वह स्पीन के खिलाब और उन्चर गेंटों में उन्होंने स्पीन के खिलाब 101 रन बना है 132 से भी ज्यादा के स्ट्राइक रच तो यह थोड़ा जादा बड़िया स्टाट्स लगा इसलिए मैं आपको दिखा दिया वैसे संजो सामसंग और रियान पराक भी दो-दो बार अब ही के लिए इतना है मिलते हैं ले उड़े में तब तक के लिए गुडबाए